मान्यवर, देश की आन बान शान की भूमी, राजस्थान के PDA Secondary School की कक्षा दस्वी की छात्रा, यश्श्री यहाँ उपस्तित है और आपसे मार्ग दर्शन चाहती है. अपना प्रेश ने पोछिए यश्श्री. Good morning, sir. I, Ashree, from Swami Vivekanand Government Model School, Rajasthan. My classmates and I are appearing for board exams this year. So, sir, please motivate us and give some suggestions to face the exams without any stress and nervousness. Thank you. धन्यवाद यश्री, मानिवर प्रधान मंत्री जी, यश्री यह जाना चाहती है कि बोड़ के परिक्षाओं के विचार उनका mood off कर देता है. वह कैसे अपने आपको परिश्रम करने के लिए प्रेश्रिक करें? मैं सोच रहा है था, नवजवानों का तो mood off होना ही नहीं चाहिए. लेकिन क्या कभी हमने सोचा है कि मुड़ आफ क्यों होता है? अपने खुद के कारण से कि बाहर की परिश्रिती से ज्यादा तर आपने देखा होगा कि अधिक्तम केश में दिमाग खराब होता है, mood off हो जाता है, काम करने का मन नहीं करता है, उसमें बाहर की परिश्रितियां ज्यादा जिम्मेवार होती है. जैसे, मा ने आपने मा को कहा कि मा मैं पढ़ रहा हूं, छे बजे मुझे कुछ चाइव अगरे मिल जाए देखना, फिर आप पढ़ रहे हैं बड़ी मस्ती से, लेकि बीच-बीच में गड़ी देखते हैं, छे बजे की नहीं बजे, तो गड़बड वहीं से शुरू होती है, और फिर मा को आने में देर हो गई, वो पंदरा मिने अंदर से तुफान खड़ा हो जाता है. मा समझती क्या है, उसको समझ नहीं है, मैं दस्वी की एक्जाम है, मुझे पढ़ना है, मैंने च्छाए बजे च्छाए के लिए बोला था, मुड़, पका, यही होता है ना, अब सोचने का तरीगा, दूसरा, यह सब हुआ, लेकिन अगर आपने यह सोचा, मा करे, मा इतनी मेहनत करती है, मेरी इतनी चिंता करती है, जरूर कुछ हुआ होगा, कि मा छे बजे चाए नहीं ले पाई, तकलीप में होगी, मैं जरूर देखूं, मा को कुछ हुआ तो नहीं है, मुझे बताईए, मूर आप होगा, कि मूर चार्ज हो जाएगा, क्यों, क्योंकि आपने अपनी अपेक्षा को इतना अपने साथ नहीं जोड दिया, कि जिसके कारण वो अपेक्षा पूरी न होते ही, कि एकदम से मूड डाउन हो जाता है, अगर हम आदत बना दे, आपने देखा होगा, कि हम पांच्छे दोस्तों ने कोई खेलने का कारकम बना दिया, खेलने के लिए जा रहे हैं, लेकिन एक साथी अभी आया नहीं, हम लोगों को जाना है, जन्दी जाना है, आपने देखा होगा, कि उन पांच जो पहुँच गए हैं, उसमें दो ऐसे होंगे, जो छट पटाएंगे, यहार आया नहीं, यहार आया नहीं, देखो लेट होगा, देखो लेट होगा, उनका तीन ऐसे होगे, अरे यहार ठोड़, आयेगा, अपना मन का कैसा हम मेनेजमेंट करते हैं, यह मूड का साथ, जहां तक मोटिवेशन और डी मोटिवेशन का सवाल है, जीवन में शाहिद ही कोई ऐसा व्यक्ति हो, जिसको इन चीजों से गुजरना न पढ़ता हो, हर किसी को इस दौर से गुजरना ही पढ़ता है, बार बार गुजरना पढ़ता है, कभी कुछ करने के लिए बहुत मोटिवेटर होते हैं, कभी एकदम से असफलता मिली तो डी म कोटिवेट हो जाते हैं, अब आप देखिए, चंद्रयान, आप सब रात को जाग रहे से, हैं, चंद्रयान को भेजने में आपका कोई कोंट्रिबिशन था, क्या, नहीं था, लेकिन आप ऐसा ही मन लगा के बैटे बढ़त जैसे आपने ही किया है, किया ऐसा होता तक नहीं ह हुआ, तो आप सब के सब, साइंटियों सब आपको पूरे हिंदुस्तान एक प्रकार से, डी मोटिवेट हो गया नहीं हो गया था, अब सब रात को जाग रहे थे, कभी-कभी विफलता हमको ऐसा कर देती है, उस दिन मैं भी वाम मौजूद था, कुछ लोगों मुझे मैं आ कि मोदी जी आपको वहाँ इस कारकम में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इसमें कोई शॉरिट ही नहीं है, आप जाएंगे और फेल हो गया तो क्या करोगे, मैंने का इसलिए मुझे जाना चाहिए, और जब लास्त कुछ मिनिट से मैं देख रहा था, क्साइंटिस्टों के चहरे पर बढ़ाव दिख रहा है, तनाव दिख रहा है, एक तुछरे के दरवासे ऐसे देख रहे हैं, तो मैं समझा कुछ अन होनी हम साइंटिस्टों है नहीं तो पुरा समध तो आता नहीं था, तो मैं समझा कुछ अन्होनी हो रही है, तो तो देर में आकर के उन्होंने मुझे बताया, तो थीक आप ट्राय कर रहे हैं, करिए, बैठा हूं, तो एक दस मिनिट के बाद उनों के बताया साब नहीं हो रहा है, तो फिर मैं कुछ साइंटिस्टों के साथ महां बैठा, लेकिन मैं चैंज से बैठने पाया, सोने का मन नहीं करता था, हमारी जो पी एमों की टीम है, तो अपने कमरे में चली गई थी, आदा पोना घंटा इसे ही बिताया, मैं चकर काट रहा था, तो मैंना का, ऐसा करो और सब को बुलाओ, तो फिर जो बेचारस हो गए था उनको बुलाया, मैंना का, देखिये, सुबह हम को जाना है, देखिये, हम कारकम बदल कर देंगे, सुबह हम जल्दी नहीं जाएंगे, देर से जाएंगे, और इन साइंटिस्टों को रात के तीन बज गए हैं, लेकिन क्या सुबह, साथ, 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 आज बजे इखटे हो सकते हैं, क्या मैं मिलना चाहता हूं, मैं जा सकता था, सुबह उठकर के चला जाता हूं, और इस देश में कोई नोटिस में ही करता, कु मेरे भाव मैंने वेट तकी है, उनके परिश्रम को जितनी सराना की जा सकती हैं कि, देश के सपनों की बाते की, एक पूरा माहूल बदल गया, और वहां बदला इसा नहीं, पूरे हिंदुस्तान का बदल गया, जिस घटना ने, और बाद में क्या हुआ सब आपने टीवी पे देखा हैं, मैं कहना नहीं चाहता हूँ, कहने का मतलब ये हैं, कि हम विफलताओं में भी सफलता की सिक्षा पा सकते हैं, हर प्रयास में हम उत्साह भर सकते हैं, और किसी चीज में आप विफल गए हैं, इसका मतलब ये हैं, कि अब आप सफलता की और चल पड़े हैं, अगर मही रुख गए, फिर तो कितने ही ट्रैक्टर लगा दे, आपको फिचेग लिए नहीं निकल सकते हो, ये खुद ताय करो, तो आप निकल सकते हो, और इसलिए, मोटिवेशन, डी मोटिवेशन, आपको मालूम होगा, दो हजार एक में, साइड कलकता में, इंडिया और ऑस्टेलिया का क्रिकेट मेट था, तब आप लोग तो आपना से कुछ लोग होई जिनका जन्म भी नहीं होगा, और ऐसी स्थिती हो गई, भारती टीम ऑस्टेलिया के साथ खेल रहे, अभी ऑस्टेलिया के टीम यहां पर है, तो 2001 में, ऑस्टेलिया और भारत का कौलकता मैच था, फॉलोन होना पड़ा, बुरे हाल थे, दुबारा खेलने आये, तो फटाफट बिकेट जाने लगी, सारा माहूल, डीम मोटिवेशन का था, ओडियंस भी नाराजगी अपनी व्यक्त करती ही रहती है, भूल जाती है कि मेरे अपने खेल रहे हैं, जरा उच्छा बढ़ा हो, तब एक क्या, आउट हो गया, देखो, ऐसा होता है, लेकिन आपको याद होगा, राहूल द्रवीड और बिबियस लक्ष्मन, इन दोनों ने उस पीछ पर जो कमाल किया, ऐसे धीरे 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 तक शाम तक खेल को खीटते चले गए, सारी परितिती को उलट कर दिया, इतना ही नहीं, वो जीत करके आ गए मैच को, महुल पुरा डी मोटिवेशन का था, लेकिन एक संकल्प कैसे हार सकते, जूट जाएंगे, जूट जाएंगे, बाल, एक एक बाल के साथ खेल, ताकत दिखाएंगे, परणाम दिया, तो 2002 में भी आपने देखा होगा, भारत के टीम बेस्ट इंडीज खेलने गई थी, तो उस समय हमारे एक अच्छे बॉलर, अनिल कुमले, उनको एक बांसर से चोट आईगे, पुरा जड़बा तूट गया, काफी पटिया मटिया मात करके, और उसा पेन आप समझ सकते हैं, जब चोट लगते हैं, तो दात में थोड़ा सा भी दर्द होता है, कितना होता है, अब सिती एथिक के अनिल बॉलिंग कर पाएंगे और नहीं कर पाएंगे, लेकिन उन्होंने दर्द की परवा नहीं की, रोते नहीं बैटे, अगर वो नभी खेलते तो देश उनको दोस्त नहीं देता, ठीक उन्होंने ताय किया, नहीं, मेरा जिम्मा है, ठीक है, दर्द होता है, तो होता है, जीतनी पटियां लगा सकते हैं, लगाएं, बाइदान में उतरे, और आपको पता होगा, कि उस समय बारा लारा की विकेट लेना, याने बड़ा एच्विमेंट माना जा जाता था, और ब्लाउन लारा की विकेट लेकर को उन्होंने मैच का पूरा चित्र पलट दिया, यहने एक ब्यक्ति का संकल को, औरों को भी मोटिवेशन का कितना बड़ा कारण बन जाता है, ऐसी अनेक घटना है आपके सामने होगी, जिसको देखकर क्या प्ताय कर सकते हैं कि मैं इमोशन को मैनेज करने का मेरा तरीका उस पर देखने का कैसी तरीका है उस पर निर्वर करता है, अगर इसको हमने कर लिया, तो मूड आफ होगा, लेकिन फिर भी आप पल दो पल में उसको मैनेज भी कर लेंगे, और फिर आप उसी स्वस्तमन से अपनी बात को आगे बढ़ा सकेंगे धन्यवाद आपको